हमारा जो मृत्यु का प्रतिशत है कोरोना महामारी के दौर में, वो बहुत कम हुआ है पिछले महीनों से। लगातार मृत्यु दर जो है वो कम हो रही है, लेकिन अब उनका फोकस है कि एक तो रिकवरी बढ़े और एक की मृत्यु दर कम हो। आज अधिकारियों के साथ कम से कम डेढ़ दो घंटे डॉक्टर्स भी थे इसमें, माइक्रोबायोलॉजी से जुड़े हुए डॉक्टर्स भी थे, बाकी भी लोग थे, उन सबसे विस्तार से उन्होंने चर्चा की। जहाँ पॉजिटिव केसेस ज़्यादा आ रहे हैं Rajasthan में, वहाँ पे अगर लॉकडाउन भी करना पड़ा तो लॉकडाउन भी किया जाएगा, लोकल लॉकडाउन किया जाएगा। कहीं जैसे सुपर स्प्रेडर्स की वजह से रैंडम रूप से सैंपलिंग की जाएगी, धन की कोई कमी नहीं है। ये चालीस हज़ार के जो इंजेक्शन्स यहाँ प्रायोगिक तौर पे काम में लिए गए हैं सवाई मानसिंह अस्पताल के अंदर, जहाँ रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है, उनके प्रिक्योरमेंट और डिमांड की बात मुख्यमंत्री ने सीधा निर्देश दिया है कि कितना भी पैसा लगे राज्य का एक भी व्यक्ति उसकी मृत्यु कोरोना से नहीं होनी चाहिए। दूसरा, प्लाज्मा थेरेपी जो हमने एसएमएस हॉस्पिटल में शुरू की थी और कल से प्लाज्मा बैंक भी वहाँ बन रहा है, शुरुआत हो रही है उसकी। छः मेडिकल कॉलेज जो पुराने हैं Rajasthan में, वहाँ सब जगह पंद्रह अगस्त से पहले पहले प्लाज्मा थेरेपी शुरू हो जाएगी। सिर्फ एक अजमेर है जिसमें पंद्रह अगस्त की पीरियड बता रहा हूँ मैं, बाकी तो तैयार है पांच मेडिकल कॉलेज। तो प्लाज्मा थेरेपी को बढ़ावा दिया जाएगा क्योंकि उसमें भी हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है रिकवरी के। प्लाज्मा डोनेट करने के लिए लोगों में भ्रांतियाँ नहीं हो, इसलिए जो भर्ती मरीज हैं उनको वीडियो दिखाई जाएगी किस तरह से आपके रक्तदान से कितने लोगों की ज़िंदगियां बच रही है और इसमें आपके शरीर पे कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर आप, क्योंकि जो आदमी पॉजिटिव से नेगेटिव हो जाता है, चौदह दिन के बाद वो आकर स्वेच्छा से अपना एक टेस्ट कराएगा, प्लाज्मा डोनेट कर सकता है और उसका प्लाज्मा किसी की ज़िंदगी बचा सकता है। ये अवेयरनेस का अभियान चलेगा जगह जगह।
सर, अलवर और जोधपुर की बात करें, दोनों जगह स्थितियां बिगड़ती जा रही है। इस वक्त बात करें तो वहाँ लगातार केस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। क्या कारण है अलवर का और जोधपुर का सर?
देखिए, अलवर में तो एक तो भिवाड़ी है, भिवाड़ी में जो रोज़ाना लेबर आते हैं, पड़ोसी राज्यों से आते हैं, दिल्ली से आते हैं, हरियाणा से आते हैं, तो ये एक कारण है वहाँ ज़्यादा फैलने का। वहाँ इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर क्वारंटाइन की फैसिलिटी को बढ़िया करने के लिए उन्हीं से हमने एक जो क्वार्टर्स बने हुए हैं वहाँ, उन क्वार्टर्स को किराए पे लेने के लिए कहा है और उनको आइसोलेट करने के लिए बढ़िया जगह डेवलप करने के लिए कहा है। उस काम पे प्रशासन वहाँ का लगा हुआ है। अलवर शहर में भी अब ये पॉजिटिविटी का केसेस बढ़े हैं, तो हमने ये कहा है कि अगर ज़रूरी समझें तो लॉकडाउन भी लगाना पड़े तो लॉकडाउन लगाइए, लेकिन पूरे Rajasthan में नहीं, उन पर्टिकुलर ज़िलों में या उन पर्टिकुलर शहरों में जहाँ पे ये पॉजिटिविटी एकदम बढ़ रही है, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के काम को आप मजबूती दो, तेज़ी से करो, कंटेनमेंट करो आप, और अगर ऐसा लगे कि लॉकडाउन करना ज़रूरी है तो लॉकडाउन भी पर्टिकुलर जगह में करने की आवश्यकता है। पुलिस एनफोर्समेंट, ये जो लापरवाही लोग बरत रहे हैं, मास्क नहीं लगा रहे हैं, बार बार हाथ नहीं धो रहे हैं, डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर रहे हैं, सार्वजनिक।